Hello guys, this is me Olson and you are watching Hasan Art Studio. तो आज जो हम आपका टॉपिक लेकर आए हैं वो है Graphic Prints से रिलेटेड, जो आपका सेकंड लास्ट chapter है। इसके बाद हम स्कल्पचर करेंगे। तो आज की जो हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं वो आपकी ये चार पेन Graphic Prints हम आज डिस्कस करने वाले हैं, जैसे कि चिल्ड्रन है Somnath hore का, Devi Jyoti Bhatt and of walls Anupam Sud, man women and tree ये K.Laxman Goud. तो आज हम इन चारों टॉपिक की चर्चा करेंगे, लेकिन हम सबसे पहले जान लेते हैं कि Graphic Print क्या होता है। तो Graphic Print ये वैसे आपके क्वेश्चन में तो नहीं आने वाला है, लेकिन हम जान लेंगे यहाँ पर कि Graphic Print क्या होता है। तो उसके लिए मैं आपका एक मिनट लेना चाहूँगा। तो Graphic Print है जिसमें कि पहले वुड के या फिर किसी भी धातु के आयरन या फिर किसी चीज़ पर इंग्रेविंग करके एंड एचिंग करके आ, कोई भी डिज़ाइन बनाया जाता है, फिर उसके बाद उस पर कोई कलर लगा करके और उसे फिर पेपर पर प्रिंट कर दिया जाता है या फिर किसी भी कपड़े पे प्रिंट कर दिया जाता है। जैसे कि हम देखते हैं वो जो मेहंदी लगाते हैं, जो ठप्पे लगाते हैं, लकड़ी के वुड के ठप्पे होते हैं और उनसे मेहंदी लगाते हैं, तो वो डिज़ाइन हाथ पे छप जाता है। वैसे ही लकड़ी पे या फिर किसी और चीज़ पे कार्विंग करके कोई डिज़ाइन बनाया जाता है और फिर उसका प्रिंट ले लिया जाता है, तो उसे वही Graphic Print होता है। तो यहाँ पर जो हम Graphic Prints की बात करने वाले हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं चिल्ड्रन की। तो चिल्ड्रन Somnath hore ने बनाया है और पीरियड इसका modern है और इसका जो मीडियम है कॉपर प्लेट है। यहाँ पर हमें मीडियम और टेक्निक की ख़ास तौर से ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि ये सब अलग-अलग होंगे। तो मीडियम यहाँ पर कॉपर प्लेट है। जो ये पेंट, जो इस Graphic Print है वो कॉपर प्लेट पे इनग्रेव करके जब बनाया गया है या फिर एचिंग करके तब बनाया गया है। और इसकी जो टेक्निक है एचिंग एंड एक्वाटेंट, ये इसकी एक्वाटिंट ये इसकी टेक्निक है। और इसका सरका 1955 to 70 AD, collection National Gallery of Modern Art New Delhi. And composition की बात कर लेते हैं तो इसमें आप पहले यहाँ पर देख लीजिए ये आपका जो प्रिंट है वो कैसा है। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ये कॉपर प्लेट को एचिंग कर कर करके तब ये डिज़ाइन बनाए गए हैं। जो भी इसमें दिख रहे हैं, जो चिल्ड्रन दिख रहे हैं, जो विमेन दिख रहे हैं, जो गर्ल दिख रही है, ये सब कॉपर प्लेट पे एचिंग कर करके तब ये बनाए गए हैं। फिर उसमें कलर यूज़ करके उसका प्रिंट लिया गया है। ठीक है, तो इसमें children is an etching that symbolize protest against the injustice done of the innocent poor by the rich and powerful classes. तो जो पावरफुल क्लास है आ, के लोग हैं वो पुअर लोगों पर कैसे इनजस्टिस कर रहे हैं, तो उसमें ये दिखाया गया है। ठीक है, etching line of black and white colour on hard copper were use for this graphic print. जैसे कि दिया गया है इसमें ब्लैक कलर को हार्ड कॉपर पे एच करके, जब लाइन से एच करके के बनाया गया है। Its composition shows four members of family, four member of family दिखाए गए हैं इस प्रिंट में, who are shown striving, striving due to hunger and poverty, जो कि भूख से और अपनी uh, क्या कहते हैं गरीबी से परेशान हैं, मर रहे हैं, उनको इसमें दिखाया है। Two boys in in torn clothes are standing near their near their mother and looking at the girl standing on their right side. तो इसमें जो फटे पुराने कपड़े पहने हुए यहाँ पर चिल्ड्रन हैं वो यहाँ पर खड़े हुए दिखाए हैं फ्रंट में, जो कि लेफ्ट साइड में है painting के। The girl is looking at them mercifully, और जो वो गर्ल है वो उनको बड़े ही मर्सीफुली देख रही है। The mother is putting her arms on their shoulders, उनकी माँ ने उनके कंधों पे हाथ रखे हुए हैं in order to console them, और उनको वो सांत्वना दे रही हैं कि बेटा ऐसे कोई बात नहीं वगैरह। उसमें आप पूरे इमोशंस देख सकते हैं painting में जो प्रिंट है। And their large head, bloated stomach and protruding eyes, ribs and cheek bones depicted them pathetic condition. तो उनकी जो दयनीय स्थिति है, स्थिति है वो इसमें आ, आ, जैसे सूजा हुआ इनका सर दिखाया है, पसलियाँ दिखाई हैं एंड इनके गालों की हड्डियाँ दिखाई गई हैं, दिख रही हैं, तो उनसे पता चलता है कि वो कितनी दयनीय स्थिति में यहाँ पर दिखाया गया है। ठीक है। They are shown in such a way as if they are abandoned by society, और इसमें वो ऐसे दिख रहे हैं कि उन्हें सोसाइटी से बिल्कुल अलग रखा गया है। आज भी हम देखते हैं जो गरीब लोग हैं वो ऐसे रोडों पे घूमते रहते हैं और उनके पास फटे पुराने कपड़े एंड ऑल, और वो वाकई ऐसे लगते हैं कि उन्हें सोसाइटी से जो है सोसाइटी से अलग कर दिया गया है। तो वही इसमें दिखाया है। It is an impressive print depicting emotion with the etched line in the simplest way. जो इसमें ये डिपिक्ट किया गया है ये बहुत इम्प्रेसिव प्रिंट है, जो इसमें कि इमोशंस वैसे ही जाहिर हो रहे हैं जब हम यहाँ पर ये Graphic Print देखते हैं तो। ठीक है। To express protest against in the art's heart, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि uh, जो आर्टिस्ट का हार्ट है वो कितनी पीड़ा और दुख से भरा हुआ है जिसने ये painting बनाई है। So now it is in the collection of National Gallery of Modern Art, New Delhi, और ये अब National Gallery of Modern Art में है। थोड़ा सा बात कर लेते हैं आर्टिस्ट के बारे में। Somnath Hore was a talented artist. He was born in Chittagong in Bangladesh and was a self-taught artist. He received the three national awards in 1960, 1962 and 1963. He had mastery over different Modes of expression in drawing and printmaking and sculpting. And he was uh, greatly affected by the Bengal uh, famine of 1943 and started making lines drawing of feminine striking people. And he was also greatly affected by the Vietnam War of 1975 and the Bang- uh, Bangladesh War of 1971, as large scale destructions, poverty and helplessness uh, left a mark on his heart. तो जो ये वियतनाम वॉर हुआ है, बांग्ला बांग्लादेश वॉर हुआ है, तो इसमें जो पॉवर्टी आई उसके बाद और हेल्पलेसनेस पीपल उसने देखे, तो उसके दिल पे ये बहुत बड़ा एक इफ़ेक्ट पड़ा, जिससे कि these feelings are clearly visible in this in his work. आप उसके वर्क में देख सकते हो कि उनके हार्ट में मतलब कितना उनके लिए आ, क्या कहते हैं सहानुभूति थी उन लोगों के लिए, वो उन्होंने अपने सारे वर्क में दिखाया है। And wounded humanity and malnourished human figures are often seen in his prints. और आप उनके जो कुपोषित शरीर वाले फिगर्स हैं वो आप उनकी पेंटिंग्स में देख सकते हैं। The government of India honour him with the Padma Bhushan, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको पद्म भूषण से सम्मानित भी कर रखा है। एंड नेक्स्ट आते हैं देवी, ये प्रिंट का नाम है देवी, जो Jyoti Bhatt ने बनाई है। एंड पीरियड modern, ये भी कॉपर प्लेट पे बना हुआ है। एंड एचिंग एंड एक्वाटेंट ये सेम है। And circa 1955 to 70, collection National Gallery of Modern Art. And composition की बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो आप पहले ये painting देख लीजिए, जो प्रिंट मेकिंग है। सो Jyotindra Jyotindra Manshankar Bhatt has engraved this graphic print during 1965 to 70 AD on a hard surface of brass and uh, with black lines by the technique of metal throwing down etching. ठीक है, we can see in this prints great power of Durga goddess in this print, और awakening, awakening of Kundalini has been shown. This is a human process uh, for uh, forwarded to get supernatural bliss, which is almost uh, describes in many Hindu religious books and knowledge of Tantra. तो कुंडलिनी क्या है, uh, इस प्रिंट में जो दिखाया गया है कुंडलिनी, तो वो है एक ह्यूमन प्रोसेस है जो forward to get supernatural bliss, जो uh, जो सुपर नेचुरल शक्तियां हैं उन लोग उनको पाने के लिए जो किया जाता है, एक एक तरह का योगा कह सकते हैं, which is almost describes in the many Hindi religious book. और हिंदू रिलीजियस बुक में बहुत सारे इसकी नॉलेज दे रखी है और तंत्र मंत्र दे रखा है। ठीक है, in the human body, in human body there is a nervous system which has the great source of supernatural energy present in the different parts of the uh, vertebral column, uh, जो भी हड्डी वाले कॉलम है, ठीक है, And in this pictures, uh, in this picture have been shown clo- close to navel the place of, uh, womanish powers and close to the heart. तो इस जो नाभि का हिस्सा होता है वो, and the womanish powers of close to the heart and the place of man like powers a man through the medium of adoration, जो लोगों की आराधना का एक माध्यम है, a man through the medium of adoration and devotion and practice of yoga और yogic, yogic activities might awake the, awake this power known as kundalini. तो योगा करने से ये, uh, पावर जो है, uh, जागती है। And, uh, taking support from the nervous systems of the spine, uh, these can be forward towards the brain. और ये शक्तियाँ, uh, नर्वस सिस्टम के ज़रिए आपके ब्रेन में जाती हैं एंड जिसे कहते हैं, uh, कुंडलिनी। सो, इसमें जो, जो देवी का रूप दिखाया गया है वो एक, कहते हैं शारीरिक रूप से इनको इसमें सशक्त दिखाया गया है, जो कि योगा, अ, का जो एक फॉर्म है कुंडलिनी, उसके बारे में इसमें दिखाया गया है। And artist Jyoti Bhatt of, और Jyotindra Manshankar Bhatt, born 12 March 1934. Jyoti Bhatt was born in, uh, Bhavnagar, Gujarat in 1934. He having taken a diploma in fine art and postgraduate degree from MS University, Baroda, got fame as a successful graphic prints and famous photographer. He was very famous, impressed with the Picasso and Ben Nicholas, uh, Ben Nicholson. The specialization in printing of attractive constructions by intaglio technique got him not only fame but also honored with some award and national award. The excellence of his graphic work is, is seen in Devi. तो उनका जो सबसे बढ़िया वर्क का आप एक उदाहरण देख सकते हैं वो देवी में देख सकते हैं। एंड इनकी जो, जो कंस्ट्रक्शन था, आ, प्रिंटिंग का वो एक काबिल तारीफ़ था। And the government of India honour him with the Padma Shri in nine, uh, 2019। ठीक है। एंड नेक्स्ट आते हैं Of walls. इस ये Anupam sud ने बनाया है, modern इसका, आ, आ, पीरियड है एंड पेपर मीडियम है इसका, टेक्निक लिथोग्राफ है। सरका 1982 national gallery of modern art में ये कलेक्टेड है। सो, आ, इसमें आप देख सकते हैं एक विधवा औरत को यहाँ पर दिखाया है, ठीक है, और उसका हस्बैंड होगा शायद जिसके यहाँ पर, आ, पैर दिख रहे हैं, वो उसका हस्बैंड होगा जिसकी डेथ हो गई है। और उसके बाद इसमें दिखाया है कि एक विधवा औरत को कैसे समाज से अलग कर दिया जाता है जब वो विधवा हो जाती है और उसके कपड़े, अ, कलर, कपड़ों का कलर भी छीन लिया जाता है। तो यहाँ पर वही यहाँ दिखाने की कोशिश की है।
Artist ने। Of walls a graphic print in in lithograph by Anupam Sud which is a mixture of photographic image with the drawn areas to bring together the subject with the objective reality of the contrast. So इसमें uh, जो है फो, आधा फोटोग्राफ लिया है और आधी इसमें painting की गई है। ठीक, background with the pulsating lively human form, तो उसमें जो जो धड़कनें हैं ह्यूमन की उसका फॉर्म दिखाया गया है उसमें बैकग्राउंड में। And in this paintings a young lady sits in in state wearing the traditional dress of widow. और यहाँ पर ट्रेडिशनल uh, जो विडो की ड्रेस होती है वो उसने पहनी हुई है, जो यंग लेडी वहाँ बैठी है। There is a brick wall shown beyond beyond her on which picture on which pictures of lively activities are uh, are faintly drawn to remind the viewers once uh, she was a part of these lively activities till the wall was uh, created to uh, segregate, isolate her from the social life, social life of meaningful activity. तो उसे आइसोलेट कर दिया गया है जब उसका हस्बैंड मर गया है तो उसके बाद उसे आइसोलेट कर दिया है, मतलब पूरी समाज से उसको अलग कर दिया गया है, उसे जीने का कोई अधिकार नहीं है, मानो कि जैसे उसको भी उसके साथ ही मार दिया गया है, ऐसा कुछ इसमें दिखाया गया है। And her black face indicate that she has become a non entity. और उसमें uh, उसका ब्लैक uh, जो फेस इसमें दिखाया है तो उससे यहाँ पता चलता है कि उसकी कोई आइडेंटिटी नहीं रही है अब। And part of legs lying before laying before her possibly of her head husband, वो जो हर डेड हस्बैंड होगा ये, ठीक है, her dead husband with whose death she has also died for the society, और वो सोसाइटी के लिए उस हस्बैंड के साथ ही वो मर गई है जिसके वहाँ पर पैर दिख रहे हैं। The print is powerfully protested protested by the artist against society society reaching such a wall on the basis of caste, religion and status. ये भी उन्होंने इसे एक प्रोटेस्ट दिखाया है आर्टिस्ट ने कि सोसाइटी क्या करती है ऐसे विडो लोगों के लिए और कई सारे रिलीजन्स में, कास्ट में ऐसा खेल खेला जाता है। Artist Anupam Sud born in 1944। Anupam Sud is one of the finest intaglio in Indian print maker of the modern era. Born in 1944 in Hoshiarpur, Punjab, she scored she scored a diploma in uh, fine art from the Delhi College of Art and learned the art of, uh, of printing. She experimented with the different style in printmaking like etching, mezzotint, uh, mezzotint, aquatint with screen printing and lithography. These all are the, uh, mm, the printmaking techniques. And she also mixed the, the photos and uh, mechanical process with the intaglio. जैसा कि फ़ोटो ये दिखाया है इस वाले painting में जो हमारी Anupam sud की है, तो फ़ोटो के साथ भी इन्होंने, अ, इनको जोड़ा है जो painting मेकिंग का एक प्रोसेस है। And, uh, which looks like a Xerox copy of a photograph. Her figure of, uh, man and women are drawn with the soft contours, and but female, uh, figure have no touch of feminism in them. She constructed on the details of the figures and omitted, uh, detail from the background and the foreground. इसमें, uh, बैकग्राउंड को छोड़ा गया है क्योंकि इसमें, uh, इन्होंने फ़ोटोग्राफ्स को यूज़ किया है, तो इसमें कुछ एरिया में पे-, painting की गई है और कुछ एरिया को ऐसे ही छोड़ दिया गया है क्योंकि वो फ़ोटोग्राफ इन्होंने वहाँ पर, अ, ऐड किया है। She was awarded the President of Gold, uh, Plaque in 1975. तो उनको एक, uh, क्या प्रेसिडेंट का मेडल मिल चुका है इन 1975 में। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं title of the graphic prints man women and tree. Print, K.Laxman Goud है पेंटर एंड modern, uh, पीरियड है, medium paper, technique etching and aquatint, circa 1980 to 1980, collection National Gallery of Modern Art. तो यहाँ से हमें पता चलता है कि ये सारी print making National Gallery of Modern Art में है। और अब जो अब हम इस प्रिंट की बात करने जा रहे हैं तो इसमें जनरली हमें, अ, ट्रीज़ दिख रहे हैं, तभी इसका न-, नेम भी है मैन वीमेन एंड ट्री। तो इसमें, अ, एक मैन है, एक वीमेन है और ट्री है। तो अब इसकी बात कर लेते हैं। Man women and tree is a smooth etching in which a man and women are shown amidst nature. तो इसमें बीचों बीच नेचर के मैन एंड वीमेन दिखाए गए हैं। The man is partially shown hidden in the group of trees. तो ये झाड़ियों में ट्रीज़ की शाखाओं के पीछे छुपा हुआ है। Which are standing in a triangular form and only the upper part of his body is visible. A young woman is shown draped in a sari of dot dotted prints, और वो साड़ी उसने लपेटी हुई है जो वीमेन है उसमें। And she is wearing a nose ring, a, a mangalsutra and two bangle in each hand, in each hand, and, uh, a three uh, fourth part of her body is visible and is shown in aqua color. Both men and the women are. So ये aqua color के हैं, men and women both are shown enjoying, uh, the bliss of nature, and, uh, uh, this prints spread the message of correlation between nature and human race and explain nature's importance in the existence of human race. Now it is in the collection of National Gallery of Modern Art, New Delhi. तो इस painting में, अ, हम बात करें तो फाइनली नेचर एंड, अ, ह्यूमैनिटी का दोनों का कनेक्शन दिखाया गया है, मैन और वीमेन एंड, एंड नेचर का। Artist K.Laxman Goud, born 1940. Kala Kalal Laxman Goud was born in Nizampur, uh, Medak district, Hyderabad state in 1940. He also took a diploma from the MS University in Baroda. He taught, uh, uh, fine art in Hyderabad University. He is a printmaker and craftsman, well known for his powerful drawing, etching and use of watercolors. And he was deeply con-, uh, connected with the nature and tried to explain its existence and importance through his work. अपने कार्य से, अपने वर्क से उसने दिखाया है कि कितना इम्पोर्टेंट है नेचर, अ, अ, लोगों के लिए, ठीक है। His work send a message in society that man and nature are and will always be connected. So, uh, man और नेचर जो है आपस में कनेक्ट रहेगा हमेशा हमेशा। And the government of India honour him with the Padma Shri in 2016. So that is for today. अगर आपको ये समझ आया है और अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ लाइक कर दें, और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, और अगर आपको लगता है कि ये आपके दोस्तों के लिए फ़ायदेमंद होगा तो आप अपने दोस्तों को भी इसे शेयर करें। Thank you for watching.